प्रार्थी योग नंदन निवासी पश्चिम सिंहभूम झारखंड द्वारा शिकायत की गई कि उनकी जमीन कोका bhilai स्थित को कोई अज्ञात व्यक्ति नकली योग नंदन बनकर फर्जी कागजात तैयार कर बिक्री कर दिया है। शिकायत जांच पर मामला फर्जी कागजात तैयार कर जमीन बिक्री करना पाए जाने से थाना सुपेला में धोखाधड़ी का अपराध दर्ज कर विवेचना किया गया।
प्रार्थी योगानंद की जमीन कोहका स्थित खसरा नंबर पाँच हजार दो सौ तिरालीस बटा दो और पाँच हजार दो सौ तिरालीस बटा तीन रकबा तीन हजार फीट को अज्ञात व्यक्तियों द्वारा फर्जी योगानंद बनकर उनकी उक्त जमीन को फर्जी ऋण पुस्तिका, आधार कार्ड व अन्य दस्तावेज तैयार कर आसमा खातून व विपिन अग्रवाल को बेच दी गई। प्रकरण में आरोपी राकेश राय, प्रशांत पाटिल एवं एन रमेश उर्फ सद्दाम योगानंद यादव से मिले, जिनसे पूछताछ पर पाया गया कि सभी आरोपी एक साथ मिलकर कुटरचित दस्तावेज तैयार कर एन रमेश को फर्जी योगानंद बनकर उसका आधार कार्ड, बैंक खाता खुलवाकर डुप्लीकेट ऋण पुस्तिका बनवाकर फर्जी तरीके से जमीन रजिस्ट्री कर धोखाधड़ी करना पाए जाने पर आरोपीगण से मोबाइल, आधार कार्ड, शपथ पत्र, लैपटॉप, कलर प्रिंटर तथा दो लाख रुपए नकदी जब्त किया गया। आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड पर केंद्रीय जेल durg भेज दिया गया है।
ये का मामला पुलिस के सामने एक आवेदन आया था प्रार्थी योगानंद यादव के द्वारा, जो कि झारखंड के रहने वाले, उनके द्वारा पुलिस के पास एक आवेदन किया गया था कि इनकी कोई ज़मीन है कोका में साढ़े तीन एकड़ के आसपास की। इस ज़मीन को कोई अन्य व्यक्ति फर्जी तरीके से खुद को योगानंद बताते हुए और फर्जी दस्तावेज तैयार करके इनकी ज़मीन को बेच दिया है। जिसे जब जब इन्होंने चेक किया तो नामांकन जो नामांतरण होता है वो भी हो चुका है। इनको जानकारी होने के बाद में इन्होंने पुलिस पर आवेदन दिया था, जो आवेदन को विधिवत जांच करते हुए पुलिस को जांच में जो तथ्य मिले वो काफ़ी चौंकाने वाले थे। एक बड़ा स्कैम पुलिस के सामने आया। पुलिस ने विधिवत जांच करते हुए अपराध धारा 420, चार सौ सड़सठ, अड़सठ, इकहत्तर, चौंतीस, एक सौ बीस बी I P C के तहत मुकदमा दर्ज कर विवेचना प्रारंभ किया। विवेचना के दौरान पे जो गवाह हैं, विटनेसेस हैं और डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, उनका अवलोकन किया, अकाउंट्स वगैरह को पुलिस ने चेक किया। चेक करने के बाद पे जो मुख्य मुख्य तौर पे पुलिस को पांच आरोपियों का पता चला, संलिप्तता की पता चली, जिसमें से तीन आरोपी, एक राकेश राय हैं, एन रमेश जो कि खुद को योगानंद बता के वहाँ खड़े हुए थे, और तीसरे एक प्रशांत पाटिल करके हैं जिन्होंने फर्जी आधार कार्ड और डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार किए थे। इन तीनों को गिरफ्तार करने में पुलिस ने सफलता हासिल की है। इनसे नकद कैश दो लाख से अधिक जो कैश है वो जब्त किया है और जो डॉक्यूमेंट बनाने का जो कंप्यूटर वगैरह जो संसाधन है, कुछ दस्तावेज वगैरह हैं वो जब्त किए हैं। पुलिस ने सभी आरोपियों को, इन तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय प्रस्तुत किया गया। इसमें दो आरोपी अभी पता तलाश की जा रही है, दो आरोपियों की, जो अभी तक पुलिस के पकड़ में नहीं है, जल्दी मिल जाएंगे।
सुपेला पुलिस की तत्परता एवं सूझबूझ के कारण आरोपियों की गिरफ्तारी कर प्रकरण का पर्दाफाश करने में भारी सफलता मिली है। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.